तो हेलो welcome दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक वीडियो के अंदर। मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं एक्सप्लोर इंटरनेट यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Poco M2 Pro के अपडेट के बारे में। तो इसके अंदर दोस्तों जो MIUI 12.5 का अपडेट था वो काफी पहले मिल चुका था और अभी तक काफी सारे डिवाइसेस के अंदर ये जो अपडेट है रिसीव नहीं हुआ है। और काफी सारे डिवाइसेस दोस्तों ऐसे भी है जिनके अंदर अभी Android 11 तक का अपडेट जो है रिसीव नहीं हुआ है। तो इसके ऊपर पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर मैंने आपको तीन तरीके ऐसे बताए थे जिससे कि आप ये जो अपडेट है इनको ले सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसको देख सकते हैं, उसका जो लिंक है आपको ऊपर आई बटन में शो हो रहा होगा, बाकी डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। और मैं दोस्तों आपको रिकमेंड करूंगा कि आप सबसे पहले उस वीडियो को जाके देखिए, उसके अंदर जो मैंने आपको तीन तरीके बताए हैं उनको आप यूज करिए। उन तरीकों से अगर आपको कोई फायदा नहीं होता है, बेनिफिट नहीं होता, आपको अपडेट नहीं मिलता है, तो फिर आप इस तरीके को यूज करिए, क्योंकि वो वाले जो तरीके मैंने आपको बताए थे वो एकदम बेस्ट है। उसके अंदर दोस्तों आपके मोबाइल के ब्रेक होने का या फिर ऐसा कोई खतरा नहीं है। यहाँ पर जो है आपको थोड़ा बहुत खतरा देखने को मिलेगा, आपको अपने रिस्क के ऊपर ये सारा काम करना पड़ेगा। तो इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको अपडेट रिसीव नहीं हो रहा है, आप वेट कर करके थक चुके हैं और आप इसको अपडेट करना चाहते हैं इमीडिएटली, तो आप कैसे कर सकते हैं मैन्युअली इसको अपडेट, तो उसके बारे में इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो आप इस वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल को मैन्युअली अपडेट करना चाहते हो तो आपको सबसे पहले क्या करना होगा, आपको एक Official rom डाउनलोड करना पड़ेगा 12.5 का। उसकी जो लिंक है डाउनलोड करने की वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर वो मिल जाएगी। और दोस्तों आगे की जो वीडियो वो स्क्रीन रिकॉर्ड रहने वाली है ताकि आपको सारी की सारी जो प्रोसेस है अच्छे से समझ आ सके। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए, अच्छे से वीडियो देखिए। और अगर दोस्तों आप सारे के सारे स्टेप बिल्कुल अच्छे तरीके से फॉलो करते हैं तो अच्छे से आपका मोबाइल जो है अपडेट हो जाएगा।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने अभी आपको पहले कहा था कि आपको एक रोम की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके बारे में आपको सबसे पहले बता देता हूँ कि आपको उसको डाउनलोड कैसे करना है। वैसे लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, लेकिन डाउनलोड करने के लिए आपको थोड़ी बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको वही बता देता हूँ कि आप ये इसको जो है डाउनलोड कैसे कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए दोस्तों जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी, उसके ऊपर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। मैंने ये लिंक जो है टेलीग्राम के अंदर यहाँ पे कॉपी करके रखी है ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। तो दोस्तों कुछ इस तरीके की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिलेगी, आपको सबसे पहले उसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो वो क्रोम के अंदर अपने आप खुल जाएगी। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने वहां पे आने वाला है। यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको Poco M2 Pro के जो 12.5 एनहेंस अपडेट था उसके बारे में एक आर्टिकल देखने को मिलेगा कि इसको अपडेट वगैरह जो मिल चुके हैं। जो चेंज लोग है वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसके अलावा यहाँ पे देखिए नीचे this link ये जो आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, आप थोड़ा सा ऊपर की ओर स्क्रॉल करोगे यहाँ से आप इसको इस तरीके से तो आपको यहाँ पे देखिए this link दिख जाएगा, ये देखिए लिखा हुआ है। और जैसा कि दोस्तों मैं अपनी पहली वीडियोस में भी कह चुका हूँ आपको कि सबसे पहले अगर आपको अपडेट नहीं मिल रहा है तो आपको वेट करना है, क्योंकि जो अपडेट है वो ऐसे एकदम से नहीं दिया जाता, फेजेस के अंदर डिवाइड होता है। तो वो सेम चीज़ दोस्तों आपको यहाँ पे देखिए लिखी हुई दिख जाएगी, आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। और मैं भी दोस्तों आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप एक बार वेट कर लीजिए अगर आपको अपडेट नहीं मिल रहा है। और ख़ास तौर पर अगर आपने अपना फ़ोन नया लिया है, आपके एंड्रॉयड 10 चल रहा है, तो आपको सबसे पहले दोस्तों कस्टमर केयर के साथ कांटेक्ट करना चाहिए, वहां से आपको हेल्प जरूर मिल जाएगी। और वो सब कुछ मैंने पहले वाले वीडियो के अंदर बता भी रखा है, तो आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन के अंदर है। बाकी इसको आपको कैसे डाउनलोड करना है वो मैं इस वीडियो के अंदर अभी आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि देखिए this link जो आपको लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको सबसे पहले क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा यहाँ पे पॉपअप एक शो होगा। तो आपको यहाँ पे जो नाउ वाले के ऊपर पहले से सिलेक्ट है उसी के ऊपर रहने देना और जो डन लिखा हुआ है इधर, ये डन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप डन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ये देखिए, और दोस्तों अब आपको देखिए यहाँ पे जो रोम है यहाँ पे शो हो रहा होगा ग्राम MIUI ग्लोबल 12.5.0.2 और आगे अगर आप इसको करके देखोगे तो आपको ये जो अपने मोबाइल का मॉडल नंबर वगैरह ये भी शो हो रहा होगा, ये इधर जिप फाइल लिखा हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों आपको जो है डाउनलोड का और कैंसिल का यहाँ पे दो ऑप्शन मिल रहे हैं, तो आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे एक चीज का दोस्तों आपको खास तौर पर ध्यान रखना है कि जैसे ही आप यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर क्लिक करते हैं उसके बाद आपको बीच के अंदर कोई भी डेटा को ऑफ नहीं करना है, आपको लगातार इसको डाउनलोड करना है। अगर आपके पास डेटा कम है, यानी कि अगर आपका डेटा आज का पचास परसेंट नब्बे परसेंट कुछ खर्च हो चुका है, तो आप इसको डाउनलोड मत करिए। एक बार जब आपके पास पूरा डेटा हो तो आप आराम से इसको डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो बीच में फाइल के करप्ट होने का चांसेस है और आपका मोबाइल के ब्रेक होने के चांसेस भी जो है बढ़ जाते हैं काफी। तो इस चीज का दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब आप इसके डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर रहे हैं तो उस दौरान आपका जो डेटा है वो बीच में से डिस्कनेक्ट ना हो किसी भी कारण से, और आप इसको दोस्तों लगातार एक ही बार में डाउनलोड कर ले। तो मैं यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर सिंपली से क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ नीचे देख सकते हैं दोस्तों जो फाइल है डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुकी है। मैं आपको डिटेल्स दिखा देता हूँ कितनी बड़ी ये फाइल है। तो आप यहाँ पे देखिए दोस्तों 2.43 जीबी की ये फाइल है। इसको आपको बिना रुके एक ही बार के अंदर डाउनलोड करना है, जब आपके पास इनफ डेटा हो तब। अब फिलहाल तो मैं इसको कट कर देता हूँ एक बार, क्योंकि मेरा जो डेटा ऑलरेडी डाउनलोड हो चुका है। अब एक बार डाउनलोड हो जाने के बाद दोस्तों देखिए आपको करना क्या होगा। आपको सबसे पहले जो फाइल आपने जिप फाइल आपने डाउनलोड करी है उसको आपको अच्छी सी जगह यहाँ पे सेट कर लेना है, चाहे वो आपके इंटरनल मेमोरी हो चाहे वो आपकी एसडी कार्ड की मेमोरी हो, जहां से आप उसको आसानी से ढूंढ पाएं। तो एक बार उसको सेट हो जाने के बाद आपको करना क्या, आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स के अंदर चले जाना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपने मोबाइल को रूट करने की या फिर इसके अंदर कस्टम रिकवरी डालने की कोई भी यहाँ पे जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपने मोबाइल से ऑफिशियल तरीके से ये सारी जो प्रोसेस है उसको कवर कर पाएंगे। तो आपको करना क्या होगा, सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद अबाउट फोन का जो आपको सबसे पहले ऑप्शन दिखता है इसके ऊपर आपको चले जाना है। यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आपको देखिए यहाँ पे जो आपको MIUI 12 का जो लोगो यहाँ पे शो हो रहा है इसके ऊपर आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो MIUI 12.5 का एनहेंस्ड वर्जन है वो ऑलरेडी मेरे को अपडेट मिला हुआ है और ये चल भी रहा है अच्छे से। इसके चेंज लॉग है उसके ऊपर भी मैंने वीडियो दे रखी है कि आपको क्या कुछ इसके अंदर चेंज होगा और क्या कुछ नए फीचर्स आपको मिलेंगे, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी दोस्तों आप यहाँ पे देखिए ऊपर आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे। इन थ्री डॉट के ऊपर जैसे आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह के मेन्यू दोस्तों आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पे आपको सेकंड नंबर पे चूज अपडेट पैकेज का एक ऑप्शन मिलता है। अगर आपको दोस्तों ये ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। मैं आपको बता देता हूँ कि इसको आपको कैसे एक्टिवेट करना है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, ये जो MIUI 12 का जो लोगो दिखाई दे रहा है इसके ऊपर दोस्तों ऐसे फास्ट फास्ट दो तीन बार ऐसे क्लिक कर देना, तो ये जो आपका एडिशनल अपडेट फीचर है वो ऑन हो जाएगा। तो अब दोस्तों आप देखिए यहाँ पे जो आपको सेकंड नंबर पे ऑप्शन शो होगा चूज अपडेट पैकेज का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये दोस्तों आपको रीडायरेक्ट कर देगा आपके फाइल मैनेजर के अंदर। वहां पे आपने जहां पर भी फाइल डाउनलोड करके रखी है, चाहे वो आपके इंटरनल स्टोरेज के अंदर हो चाहे आपके जो एसडी कार्ड के स्टोरेज के अंदर, आपको उसको ढूंढ लेना है। ढूंढ कर और आपको जो है उसको क्लिक कर देना उसके ऊपर। तो मैंने जो दोस्तों वो फाइल थी डाउनलोड नहीं करी थी क्योंकि मेरे पास जो अपडेट है ऑलरेडी आ चुका है, लेकिन मैं आपको फिर भी बता देता हूं कि आगे की प्रोसेस आपको क्या कुछ होने वाली है। वैसे तो मैंने आपको 99% जो प्रोसेस है कवर कर दी है, तो दोस्तों जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपके सामने एक मेन्यू आएगी, उसके ऊपर आपको अपडेट डाउनलोड और कैंसिल करने के दो ऑप्शन मिलेंगे। आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके ऊपर दोस्तों जैसे आप क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद आपका जो अपडेट है यहाँ पे नीचे डाउनलोड शो होने लग जाएगा। वो जब 100% डाउनलोड हो जाएगा, डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपको ऑफिशियली मोबाइल के अंदर यहाँ पे नीचे जो है अपडेट का जो ऑप्शन है शो होने लग जाएगा। आपको दोस्तों वहाँ पे एक रीबूट नाउ का ऑप्शन शो होगा, तो उसके ऊपर आपको क्लिक करके और मोबाइल को जो है रीबूट कर लेना है। उसके बाद आपका मोबाइल जो है अपडेट होने लग जाएगा। अपडेट होने के दौरान आपको उसको बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है और अपडेट करने से पहले आपको मिनिमम बैटरी जो है मोबाइल की उसको 60% रखना है। उसके बाद दोस्तों अपडेट जो है अपना टाइम लेगा, अच्छे से पूरे आराम से अपडेट होगा। उसके बाद जब फर्स्ट बार आपका मोबाइल रिबूट होगा उस वक्त भी काफ़ी टाइम लगेगा, लेकिन जब एक बार रिबूट हो गया उसके बाद आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। और दोस्तों इतना ज़्यादा भी यहाँ पे खतरा नहीं होता है, लेकिन अगर आप कोई स्टेप अच्छे से फॉलो नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पे थोड़ा बहुत खतरा जो है रहता है, तो वो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। और दोस्तों वीडियो को एंड करने से पहले भी मैं आपको वही कहूँगा कि आप पहले उस वीडियो को जाके देखिए, उसके अंदर जो तीन तरीके मैंने आपको बताए हैं उनको आप पहले फॉलो करिए। पहली बात तो आपको जब आप उन तीन तरीकों को फॉलो करोगे आपको अपडेट जो है 101% मिल जाएगा। अगर वहां से आपको नहीं मिल रहा फिर आप इस तरीके को आराम से यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से पूरी प्रोसेस को करिए, आपका जो मोबाइल है लेटेस्ट वर्जन के अंदर अपडेट हो जाएगा। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो के अंदर। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।